खुबसूर्ती के लिए सिर्फ हल्दी चंदन मली क्रीम ये बीते जमाने की बात है आज आपके स्किन को चाहिए कुछ एक्स्ट्रा जैसे रूप मंत्रा आयुर्वेदे फेस क्रीम खबर बिजनौर से है जहां त्रीस्तर्य पंचाइच चुनाओं के मद्दे नजर शराब माफियाओं के खिलाफ बिजनौर पुलिस द्वारा चलाये जा रहे अभियान के तहट बिजनौर S.P. के निर्देश पर पुलिस ने तीन शराब माफियाओं को अवैट शराब के साथ गिरफतार कर लिया है पुलिस ने गिरफतार हुए तीन शराब माफियाओं के पास से भारी मातर में अवैट शराब बरामत की है पुलिस द्वारा गृफतार किये गे तीनों शराब माफियाओं को आज नियालरक के आदेश पर जेल भेज दिया गया है पुलिस द्वारा गया है और एक बलेनो नंबर प्लेट जिसका तोड़ रखी है इन लोगों ने उसके अंदर से एक सो पचीज पवे अवयद सराब छे प्लास्टिक की जरीकेंड में जिसमें साट लिटर अवयद अपनी सराब है साथ खाली पवे हैं साथ किलोग्राम यूडिया है जिससे कि अपनी से सराब बनाते हैं और बनाने की उप्परण इन सारी चीजों की बरामनी की हुई है इसकी खपते लोग अगामी रिक्रेश करी पंचायच चुनाओं में लाब पहुचाने की दिश्टे से करना चाह रहे थे इसके लिए ला रहे थे इसमें सबसे बड़ी बात है कि लगबा के बीस मुकद में जिस अभी उपन हैं जिसका की नाम हिमेंद रूर्फ गोपी कारजन है जो कॉत्वाली साथ से कराने वाला है उसकी गिलबतारी हुई है और आप को अवगत ही होंगे कि इसके बिरुट लगबा के चार मुकद में धारा 302 हत्या के इसके अलावा धारा 307 के बलवे के साथ एक साइट के बीस अभी योग इसके बिरुट पन्जी करित है इसके साथ साथ दो साथ ही इसके और एक बहुता जंपत सोनी पत हरियाना का रहने वाला अजयर पकड़ा गया है दूसरा एक पुंदीप पुत राजयन निवासी समरिया थाना रो तक के रहने वाले हैं दो बेती हर्याणा के और एक बतवाली नगर छेत्र विजनवर को यह तिनों अभी उत्कारी हुई है मिन्पु की नियाई के ब्रेश्च्च्च्